हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। क्लास टेंथ का एग्जाम 6 फरवरी से शुरू होने वाला है और हम लोग लगातार इस तैयारी को और बेहतर करने के लिए हर एक प्रयास कर रहे हैं। आप भी अपने तरफ से प्रयास पूरी तरह से कर रहे हैं और हम लोगों भी हम लोग भी अपने तरफ से प्रयास कर रहे हैं। और रही बात ब्लूप्रिंट की, तो मैथ, साइंस, एसएसटी इन तीन सब्जेक्ट का ब्लूप्रिंट ऑलरेडी अपलोड कर दिया जा चुका है। अगर कोई बच्चे इन तीनों ब्लूप्रिंट में से एक भी ब्लूप्रिंट नहीं देखे हैं तो वो जाकर के पहले वो तीनों सब्जेक्ट का ब्लूप्रिंट देखें और उसके बाद यहाँ पर इस वीडियो में बात करने वाले हैं सब्जेक्ट हिंदी ए के ब्लूप्रिंट के बारे में। और इस वीडियो में ब्लूप्रिंट के अलावा और भी कुछ बहुत खास रहने वाला है जो कि बाकी सारे वीडियो से अलग होने वाला है। तो वीडियो के अंत तक जुड़े रहिए और साथ ही साथ यहाँ से आप लोगों को और भी फायदे मिलने वाले हैं। क्या फायदा होगा वो आप लोगों को बहुत जल्द ही समझ में आ जाएगा। तो फिर से मैं सभी लोगों का धन्यवाद करती हूँ, आप लोग इतना सपोर्ट करते हो हमें। और शुरू करते हैं अपने आज के इस वीडियो को। तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोग कि हिंदी के सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन किया जाएगा, उसके पैटर्न के बारे में कि किस चैप्टर को कितना ज़्यादा वेटेज दिया गया है, किस चैप्टर को कितना कम वेटेज दिया गया है। काफ़ी बच्चे ये भी सवाल कर रहे हैं कि क्या आप ये जो क्वेश्चन बता रहे हो क्या यही क्वेश्चन एग्जाम में आएगा? तो बच्चे ऐसा नहीं है, ठीक है, बिल्कुल डिक्टो यही क्वेश्चन कैसे आ सकता है? हम एग्जामिनर थोड़े हैं, हम थोड़े क्वेश्चन छाप रहे हैं। ये एक पैटर्न है, ये एक फ्रेम है, इसी फ्रेम पर वो क्वेश्चन डाल करके देंगे। सपोज जैसे चैप्टर टेन नेताजी का चश्मा का क्वेश्चन एक पीस यहाँ से आया हुआ है और एक पीस दो मार्क्स वाला आया हुआ है, एक पीस तीन मार्क्स वाला आया हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि नेताजी का चश्मा पाठ ये चैप्टर आपको करके जाना है, क्योंकि इससे दो दो यानी कि पांच नंबर के सवाल आ रहे हैं। तो ब्लू पैटर्न में ये डिस्कस होता है, ब्लू पैटर्न में बिल्कुल ये डिस्कस नहीं होता है कि आपका यही क्वेश्चन आ रहा है। ये प्रैक्टिस के नजरिए से बहुत अच्छा होता है और हर जगह ये आपको देखने को नहीं मिलेगा, इसको बनाने में बहुत समय लग जाता है, ठीक है। बात बाकी पैटर्न समझिए कि यहाँ पर एक क्वेश्चन आ रहा है तो वो किस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है, बहुत लॉन्ग आ रहा है कि बहुत शॉर्ट आ रहा है, उसी टाइप का क्वेश्चन आपको रिवीजन करना है। लास्ट टाइम में हम लोग को क्या करना होता है, स्मार्ट स्ट्रेटजी ही तो फॉलो करना होता है। चलिए बहुत सारी बातें हो गई, अब बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, देखिए यहाँ पर मैं बात जो कर रही थी कि इस वीडियो में नया क्या रहने वाला है, तो नया यही रहने वाला है कि पहले ये वाला जो कॉलम है ऑथर्स नेम यानी लेखक का नाम, और यहाँ ऑब्लिक कवि का नाम भी होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ लेखक और कवि दोनों है, तो इसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया जाएगा। क्योंकि साथ साथ देखिए यहाँ पर मैंने चैप्टर का नाम तो मैं सारे वीडियो में लिखती हूँ और साथ ही साथ मैंने सोचा कि चलिए ये हिंदी है तो इसमें साथ ही साथ आप लोगों को लेखक का नाम भी याद हो जाएगा। तो नेताजी का चश्मा हिंदी वन बुक यानी क्षितिज से है और इसके टेंथ चैप्टर टेंथ चैप्टर से स्टोरी स्टार्ट है और वहीं का पहला चैप्टर से आपका एक मार्क्स का सॉरी दो मार्क्स का सवाल है एक पीस और तीन मार्क्स का सवाल है एक पीस। देखिए ये ब्लैक और रेड का कहानी क्या है, नीचे ग्रीन भी होगा, इसका कहानी क्या है इसके बारे में मैं नीचे लिख दी हूँ कि ब्लैक ब्लैक इंक जो भी यूज किया गया उसका मतलब है दो मार्क्स वाले क्वेश्चन है और रेड इंक जो है इसका मतलब है कि तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन है और जो ग्रीन इंक है इसका मतलब है वो पांच मार्क्स वाले क्वेश्चन है। ठीक है, आप लोग एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आप लोगों को ये ध्यान में रहे। हाँ, तो नेताजी का चश्मा चैप्टर टेन है, इससे एक सवाल दो मार्क्स के और एक सवाल तीन मार्क्स के पूछे गए हैं, तो आपको इस चैप्टर को अच्छे से रिवाइज करना है। मानवीय करुणा का दिव्य चमक चैप्टर नंबर थर्टीन है, इससे भी एक तीन मार्क्स के क्वेश्चन सॉरी एक दो मार्क्स के क्वेश्चन एक तीन मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये भी आपका क्षितिज से है और इसके जो लेखक का नाम है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। वीडियो के साथ साथ आप लोग भी बोलते चले जाइए, बिल्कुल यहाँ से लेखक नाम आप लोग को याद हो जाएगा। नेताजी का चश्मा का लेखक नाम कौन है? स्वयं प्रकाश। नेताजी स्वयं प्रकाश। मानवीय करुणा का दिव्य चमक का लेखक कौन है? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। पहले मैं लेखक का ही नाम याद करवाती हूँ। फिर बालगोबिन भगत, बालगोबिन भगत के कौन है? रामवृक्ष बेनीपुरी। रामवृक्ष बेनीपुरी। एक कहानी यह भी, इसका कौन है? मनु भंडारी अपनी कहानी बता रही है। कहानी कौन बता रही है? मनु भंडारी। नौबत खाने में इबादत कौन है? यतीन्द्र मिश्र। उद्धव तुम हो अति बड़भागी, ये पूरा कहानी का नाम है और भी बहुत सारा लंबा था तो मैं इतना ही लिख करके आई हूँ। तो इसके कौन है? सूरदास, ये चैप्टर नंबर वन है। यह दंतुरित मुस्कान, इसके कौन है? नागार्जुन। छाया मत छूना, इसके कौन है? गिरिजा कुमार माथुर। संगतकार, इसके कौन है? मंगलेश डबराल। उत्साह, उत्साह के लेखक कौन है? सॉरी, उत्साह एक कविता है तो इसके कवि कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। कन्यादान, कन्यादान भी एक कविता है, इसके कौन है? ऋतुराज। सना सना हाथ जोड़े, ये साना साना था शायद, साम्य आकार रह गया है। मधु कांकरिया। जॉर्ज पंचम की नाक, ये हिंदी टू यानी कि कृतिका से है और इसके लेखक है कमलेश्वर, कमलेश्वर नाथ रेणु था शायद, ठीक है। तो अब हम लोग अपना ये सिलसिला जारी रखते हैं। तो बालगोबिन भगत चैप्टर नंबर ग्यारह, इससे एक दो मार्क्स के सवाल आए हैं। एक कहानी यह भी, ये चैप्टर नंबर फोर्टीन है और इससे तीन मार्क्स के एक सवाल बने हैं। नौबत खाने में इबादत चैप्टर नंबर सोलह है, इससे दो मार्क्स के एक सवाल बने हैं। उद्धव तुम हो अति बड़भागी, ये चैप्टर नंबर वन है, इससे भी दो मार्क्स के एक सवाल बने हैं। यह दंतुरित मुस्कान, ये चैप्टर नंबर सिक्स है, इससे भी दो मार्क्स के एक क्वेश्चन और तीन मार्क्स के एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। छाया मत छूना पोएम नंबर सेवन है और इससे दो मार्क्स के एक सवाल पूछे गए हैं। संगत का चैप्टर नंबर नाइन है, पोएम, इससे भी दो मार्क्स के एक सवाल पूछे गए। उत्साह पोएम नंबर फाइव है और इससे तीन मार्क्स के एक सवाल पूछे गए, क्षितिज बुक का है। कन्यादान भी पोएम है, पोएम नंबर एट है और ये इससे तीन मार्क्स के एक सवाल पूछे गए हैं। सना सना हाथ जोड़ी जो हिंदी टू है कृति का, चैप्टर नंबर थ्री है, इसमें तो टोटल शायद पांच ही चैप्टर है। तीन मार्क्स के एक सवाल, पांच मार्क्स। तो देखिए यहाँ पर वेटेज कितना है, तो आपको इतना समझ जाना चाहिए कि इस चैप्टर को ज्यादा ध्यान देकर के जाना है, ठीक है। जॉर्ज पंचम की नाक, इससे पांच मार्क्स के एक सवाल पूछे गए हैं, ठीक है। इसके अलावा सब्जेक्टिव में और क्या है, पत्र औपचारिक या अनौपचारिक आ सकता है पांच मार्क्स के लिए, ठीक है। औपचारिक किसको कहते हैं? औपचारिक वैसे पत्र को कहते हैं जो हम लोग किसी अध्यक्ष के पास, नगर पालिका के पास, प्रधानाध्यापक के पास, किसी भी ऐसे व्यक्ति के पास लिखते हैं जो कहीं का अधिकारी हो या ऑफिशियल काम करता हो। ऑफिशियल बोले तो वो कहीं कहीं ऑफिस में काम करता हो, वैसे व्यक्ति को अगर पत्र लिखना है तो वो औपचारिक पत्र होता है, जिसमें हम लोग फॉर्मेलिटी निभाते हुए बहुत सारे चीजों का ध्यान रखते हैं, जैसे दिनांक लिखने का तरीका, पता लिखने का तरीका, विषय लिखने का तरीका, महाशय सविनय, ये सारे बोलने का तरीका। और एक वीडियो हम लोगों के चैनल पे भी आ चुका है इंग्लिश के लिए, जिसमें कैसे आप लोग को एप्लीकेशन लिखना है ये भी बताया गया, तो आप लोग जाकर के उस वीडियो को भी देख सकते हो। और यहाँ पर ये पांच मार्क्स का आता है, लेटर एक आता है, ठीक है। निबंध आता है, तो निबंध में क्या होता है कि निबंध रहता है और संकेत बिंदु दिया रहता है। जैसे मान लीजिए झारखंड बोल दिया, झारखंड पर आपको निबंध लिखना, तो इसके बारे में पॉइंट आपको दे देगा कि इसका परिचय लिखिए, इसका सीमा लिखिए, निवासी, इसका इतिहास, ये पॉइंट दे देता है, ठीक है। और विज्ञापन एक आता है पांच मार्क्स का, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा सब्जेक्टिव पैटर्न है। सब्जेक्टिव जो है वो टोटल आप लोगों का पचास मार्क्स का आता है, बाकी का तीस मार्क्स का ऑब्जेक्टिव होता है। ऑब्जेक्टिव का ब्लूप्रिंट इसलिए नहीं लाई हूँ क्योंकि ऑब्जेक्टिव में पूरी तरीके से ग्रामर भरा हुआ है और पैसेज भरा हुआ है। मुश्किल से बुक का पांच से छह सवाल पूछा गया है, ठीक है। तो वो जो यहाँ पर चैप्टर नहीं दिखाई पड़ रहा है उन्हीं सारे चैप्टर में से ऑब्जेक्टिव पूछा गया है एक एक मार्क्स के लिए। और इसका ग्रामर, इंग्लिश का तो काफी ग्रामर करवा चुकी है, एक असर्टिव सेंटेंस वाला बाकी है। रिमूव टू का मैंने अलग से करवाया है, मॉडल वर्ब का मैंने अलग से करवाया है। मॉडल वर्ब का एक कंसेप्ट का वीडियो है और एक मॉडल वर्ब का एक्सरसाइज पीवाईक्यू है। पिछले दस सालों का सारा क्वेश्चन मैंने एक ही वीडियो में ला करके रख दिया है। इसके अलावा रिमूव टू के क्वेश्चन कैसे बहुत जल्दी सॉल्व किए जाए उस पर एक सेपरेट वीडियो बना हुआ है। तो हिंदी के लिए भी कैसे विज्ञापन सॉल्व करना है या ग्रामर में जो हो गया, सक्रिय अक्रिय हो गया, फिर वाक्य, वाक्य जो तीन प्रकार का आता है, सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य, तो इस बारे में भी मैं एक सेपरेट वीडियो लाने वाली हूँ जल्दी से जल्द, ठीक है। साथ ही साथ जो लास्ट में हर एक वीडियो में होता है हमारा, your hard work will not go in vain. अगर आप कड़ी मेहनत करते रहोगे, परिश्रम करते रहोगे तो आपकी परिश्रम कभी भी व्यर्थ नहीं जाएगी। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई उत्साह के साथ, एक नए कंटेंट के साथ, ताकि आप लोगों की तैयारी और भी ज़्यादा बेहतरीन हो सके। धन्यवाद, thank you.